hello students, आपका हमारे YouTube channel पर स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि ncweb में जो स्टूडेंट्स जिन्होंने एडमिशन लिया है उनके लिए फ़र्स्ट सेमेस्टर में एग्ज़ाम में पास होने का क्राइटेरिया क्या है। अब आप सभी को पता ही है कि फ़र्स्ट सेमेस्टर के एग्ज़ाम माना जा रहा है कि मार्च में हो जाएंगे, ठीक है, जैसे कि एकेडमिक कैलेंडर आया है डीयू का, ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग मार्च में आपके फ़र्स्ट सेमेस्टर के exams होंगे, ठीक है। तो फ़र्स्ट सेमेस्टर के एग्ज़ाम में पास होने का क्राइटेरिया क्या है, आपको कितने मार्क्स की रिक्वायरमेंट होगी, सबके मन में डाउट ज़रूर आ रहा होगा, ठीक है। तो इस वीडियो में मैं आपका यही डाउट क्लियर करने वाली हूँ कि जो फ़र्स्ट सेमेस्टर है उसके एग्ज़ाम में पास होने का क्राइटेरिया क्या है, passing marks कितने आपको लाने होंगे, ठीक है। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे कहना चाहूँगी कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि हम ncweb से जुड़ी सारी जानकारी आपको टाइम टू टाइम प्रोवाइड करवाते रहें। तो चलिए अब हम देखते हैं। देखिए दोस्तों, पासिंग जो मार्क्स हैं इसमें लिखा हुआ है कि मिनिमम मार्क्स जो कि रिक्वायर्ड होंगे सेमेस्टर के एग्ज़ाम में वो है फोर्टी परसेंट थ्योरी में एंड फोर्टी परसेंट प्रैक्टिकल में। यानी कि अगर आपके सौ, अगर आपका सौ नंबर का पेपर है, ठीक है, हंड्रेड मार्क्स का, तो आपको चालीस मार्क्स तो लाने ही होंगे थ्योरी में एंड चालीस मार्क्स प्रैक्टिकल में, ठीक है। तो फोर्टी परसेंट का क्राइटेरिया है, फोर्टी परसेंट आपको थ्योरी में लाने हैं। ये अभी मुझे नहीं पता कि आपके एग्ज़ाम कितने मार्क्स का आएगा, सौ नंबर का आएगा या अस्सी नंबर का आएगा, तो ये सिचुएशन पे बेस करता है कि आपका जो एग्ज़ाम है वो कितने नंबर का है, ठीक है। बट पास होने का क्राइटेरिया क्या है, चालीस परसेंट आपको थ्योरी में लाने होंगे एंड चालीस परसेंट आपको लाने होंगे प्रैक्टिकल में, ठीक है। अगर किसी स्टूडेंट के चालीस परसेंट से कम आते हैं थ्योरी में एंड प्रैक्टिकल में, तो वो स्टूडेंट फेल माना जाएगा एंड उसको मतलब कि उसकी बैक आ जाएगी एंड उसको फिर दोबारा से एग्ज़ाम देना होगा। तो आप ट्राई कीजिएगा कि आपके फोर्टी परसेंट अबव मार्क्स आ जाए थ्योरी में and forty percent above practical में आपके मार्क्स आ जाए, ठीक है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अगर किसी स्टूडेंट के मार्क्स नहीं आ पाते इतने तो वो फेल हो जाएंगे, ठीक है, तो उनको काफ़ी दिक्कत आ सकती है। तो मुझे उम्मीद है ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए यूज़फुल रही। अब आप इसी चीज़ को अपने माइंड में रखकर तैयारी कीजिएगा अपनी अच्छे से एग्ज़ाम की, ठीक है। अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करिए, वीडियो को लाइक करिए एंड हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि ncweb से जुड़ी सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिलेगी और कहीं नहीं मिलेगी, ठीक है। तो सारी जानकारियाँ टाइम टू टाइम जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you very much.